बिस्मिल्य रमाने आई असलाम अलेकुम दोस्तों पहली वीडियो में हमने असूल बताए थे क्राग जोजावरब के तो पार्ट वन था हमारा पार्ट टू में हम एक्जम्पल के साथ वजात करेंगे अगर आपने हमारे पहली वीडियो नहीं देखी तो प्लेज मारे पहली क्रेट जोजावरब की वीडियो जरूर देखिएगा और हमारे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा आई अब हम कुछे सूल हमारे रहते थे जो हम एक्जम्पल के जरीए करवाएंगे तो यह देखते हैं हम यू नीट नाट एनिमान तो जहां भी नीट आजाए वहां तू के बगार हम वरग की पहली फाम समयर करेंगे तो यह पहली फ़ाम तो यह है तू अब्यूज वैसे ज़ीएख यह बहँरो ब्रत हमीज पहली पाल Stress माल करेंगे अरहा जो नाबर दो अवरको मश्मार ड़र मार्द थान पहली की नशान हो दर्क्षा ने न्स अब के लिए प्रेजिट इन्ड इंड्फनिट। इस्तमाल करेंगे अगर फिक्र के अंदर हैं में विवांन गारलईस जिस फिक्रे के अंदर अलेस हो वु दूसरे इसमें प्रेजनड है तो पीचह भी हो प्रेजन ंड्वार समग करने अकर पस्ट है इस्ट माल गौए लिंगशे हम वरक इस्तमाल करेंगे, अगर हमारा कुड होता तो फिर हमने वरक इस्तमाल करना था option no 4 हमारा, I work hard, so that जिस figure के अंदर so that आजाए यह जो गोड़ से देखिएगा के जिस figure के अंदर so that आजाए, वह हम, मे या माइट इस्तमाल करेंगे sap ह website करेंगे जब हमारा पीछे पास्ट होगा जाली अगर इधर सुफिक्रा के अंदर या बीन का इसके बाद अगर किसी का एक उन्डर यस्तरे यह सूल हमने पिछली वीडियो के बड़ा जो हमने व्क पास्ट करेंगे है यह प्रफिक्ट है हम इसमाल नहीं करेंगे बाद हमारा पास्ट इसमाल करेंगे और यह बाए हमारा प्रेजेंट है यह हम इसमाल नहीं करेंगे तो बाट हमारा यहां कर जूजाबर में यह अप्शन हमारा ठीक होगा यहसेडे के अंदर हमने पास्ट इसमाल करना था जा भी फोरूर के अंदर एक फास्ट इसमाल करेंगे और एक हिसे में पास्ट इस्त्माल परिखेंगे इसी तरह इसके अंदर हम एक हिसे में future indefinite इस्तिमाल करेंगे और दूसरी हिसे में present इस्तिमाल करेंगे और हम यहां तो present हमारा लगा हुए तो when के दो सूल है पहले सूल में यानि एक present होगा तो आगे हमारा combination होगा अगर एक इसी में future definite होगा तो आगे हमारा present होगा अगर हमारा past होगा तो आगे हमारा past होगा यानि इस सूल में विल है हमारा future definite तो future definite के साथ combination होगा present indefinite तो यहां हमारा option होगा when नमबर वन इस नमबर टू आर नमबर थ्री वाज तो यह हमारा वैंड यू आल रेड़ी एक इसे में हमारा प्रेजेंट होगा और एक इसे में फ्यूचर डेफिनेट होगा तो यह बैंड का हमारा कम्बिनेशन यह होगा इसके बाद वर्ट हार्ड लेस्ट यू जिस फिक्री के अंदर लेस्ट आजये वह हम शूब इस्तमाल करेंगे तो यह ऑप्शन वारा ठीक होगा फिर डैश बादिंग इन अपॉल वैंड का दूसरा असूल हमारा पहला असूल तो हमने किया कि एक इसे में फ्यूचर डेफिनेट और दू आई अजी वाले फार्म इस्तमाल करेंगे फिर शीट वाद है तो इसके साथ हम वाद लगाएंगे तो इस इसमें बी पास्ट है उस सिस्से में भी पास्ट है ये वैंड का असूल है तो आई हम चलते हैं अगले टॉपक की तरफ किसी फिक्रा में वूट दैट आड़ता है तो वहां हम हैड लगाकर अगर पी तीसी फार्म इस्तेमाल करेंगे या फिर वार्ष इस्तेमाल करेंगे यानि हैड लगाकर अगर किसी फिक्रा के अंदर वूट देट रता है हैड लगाकर अगर पी तीसी फार्म या वार्ष इस्तेमाल करेंगे तो हुड दैट he dash damage, hat लगा का वरब के तीसी फार्म दीवी है, may one दिया हूँ है, या one दिया हूँ है, है लगा का वरब के तीसी फार्म हम इस्तमाल करेंगे, अगर किसी फिक्रा के अंदर would that आता है, तो option is, इसी का दूसर option would that I dash, आपनिस्टर, तो अगर किसी फिक्रा के अंदर वूट दैट आता है या तो हम वारी इसमाल करेंगे या है लगा का वर्व के तीसी फार्म और यह होगा दोनों में से कोई एक आप्शन वो देगा इसके बाद हम कंडिशन संटेंस की तरफ आते हैं तो कंडिशन संटेंस के दो हिस्से होते हैं एक इससे पहले वाला और एक अनवर्ट कॉमा के बाद उसे जदाकत है यह हमारे कंडिशन टाइप थरी है अगर किसी फिक्रा के अंदर वूड है लगा का वर्व की तीसी फार्म दी जाती है तो दूसरे हिस्से में हम है लगा का वर्व की तीसी फार्म इस्तिमाल करेंगे यह हमारा कंडिशन टाइप थरी है कंडिशन टाइप अगर एक हिस्से में विल आता है तो एक हिस्से में फ्यूचर इंडेफनेट आता है तो दूसरी हिस्से में का लेता है तो उस हिसे अगर अगर है लगाकर तीसी फाम दी है, तो आप बोड़ है लगाकर वर्ण की तीसी फाम लगाएंगे. कंडिशन टाइप one में आएगा, एक हिसमें आपको future देगा, future indefinite, अगर future indefinite देगा तो आप present indefinite इस्तमाल करेंगे. अगर present indefinite देगा तो आप future indefinite लगाकर इसे complete करेंगे यानि हमारा works आएगा condition type हमारी 2 यह condition type 1 थी हमारी यह condition type 3 थी यह हमारी 1 थी और यह condition type 2 है हमारी condition type 2 में एक हिसे में वो वरब की दूसी फार्म यानि पास indefinite इस्तेमाल करेगा तो एक हिसे में आप फूड या शूल लगाका वरब की पहली फार्म इस्तेमाल करेंगे यह वूड है हमारा तो वूड लगाका वरब की पहली फार्म वूड पास दा अगर आपको कोई भी किसी किसम का वी ग्रैमर के अंदर मस्वा हो तो आप जरूर कमेंट कीजिएगा तो नेक्स्ट लेक्चर की तरफ हम आप नेक्स्ट लेक्चर की तरफ चलेंगे यह हमारा ग्रैमर के पॉर्शन हमारा complete है तो दौाओं में या रखेगा इन्शा बालाइ झाल फिस